Hello friends, welcome to your channel Catalyst Soni and this is Soni Singh. Friends, एक इन्फॉर्मेशन जो कि हम लोगों ने एक्चुअली अपने चैनल पे पहले भी आपको दे दिया था इंटीग्रेटेड कोर्स के बारे में। तो अभी हम हमें जहाँ तक जानकारी मिल रही है कि इंटीग्रेटेड कोर्स जो चार साल का कोर्स होता है, चाहे बीए बीएड हो बोलिए उसको या बीएससी बीएड बोलिए, बीकॉम बीएड बोलिए, ये कोर्स जो है इम्प्लीमेंट इस बार इस साल से एन नई एनईपी के तहत जो है ज़ोरों शोरों से जो है लागू किया जाएगा। और जैसा कि बताया जा रहा है कि अगर ये चार साल का एन जो है कोर्स बीएड के लिए होगा तो ये उन लोगों के लिए होगा जो टीचिंग फील्ड, टीचर को या टीचिंग प्रोफेशन को एज बोल सकते हैं ऑप्शन लेकर के नहीं चलते हैं, जो कि चाहते हैं कि इस फील्ड में आए, जिनको इस फील्ड से लगाव है और जो इसमें कुछ करना चाहते हैं। एज जनरली हमारे देश में अभी तक टीचिंग फील्ड को, टीचिंग प्रोफेशन को जो है जस्ट ऑप्शन देखा जाता है कि अगर कहीं कुछ नहीं हुआ तो टीचर बन जाएंगे। तो इस तरह की चीज़ों को, इस तरह की मानसिकताओं को हटाने के लिए जो है ये कदम सरकार के द्वारा उठाई गई है। तो इसको और डिटेल्स में इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि और क्या-क्या इसकी संभावनाएं हैं आने वाले जो 2030 है उसमें इसका जो है कहाँ तक ये पहुँचेगा और ये अगर वहाँ तक पहुँचता है तो क्या-क्या चीज़ खत्म होगा, वो सारी चीज़ों को। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। b.ed 1st year का क्लास चार बजे इवनिंग में हमारे चैनल पर कंडक्ट करवाया जाता है। साथ ही साथ हम आपको पेड क्लास भी प्रोवाइड करते हैं, तो पेड क्लास में जो भी रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं व्हाट्सएप नंबर दिया रहता है, उस पर आप मैसेज कर सकते हो। चलिए बात कर लेते हैं चार साल के b.ed integrated course. देखिए, ये लागू तो ऐसे हो गया है बहुत जगहों पे, बहुत नहीं बट बहुत कम जगहों पे मैं बोलूँगी, लेकिन इस बार से सरकार का ये बोल सकते हैं कि टारगेट है कि 50 संस्था यानी कि 50 इंस्टीट्यूशन जो है ये इंटीग्रेटेड कोर्स को लागू करेंगे और इसको कंटिन्यू करेंगे। अब आप खुद सोच सकते हो कि स्टूडेंट अगर ट्वेल्थ के बाद ही ये डिसाइड करता है कि मुझे टीचर बनना है तो उसको जो है ग्रेजुएशन फिर उसके बाद से बीएड करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट वो इंटीग्रेटेड कोर्स करेगा जिसमें उसका ग्रेजुएशन भी कंप्लीट होगा और बीएड की डिग्री भी उसको मिलेगी। तो ये कोर्स लागू करने का बस मकसद ये है कि टीचिंग प्रोफेसर में वैसे लोग आए जो टीचिंग में इंटरेस्ट रखते हैं, टीचिंग के फील्ड में कुछ करना चाहते हैं, इसको जस्ट एन ऑप्शन लेकर के ना चलते हों। चलिए, इसका क्या रेपोकेशन हो सकता है, तो इसके रेपोकेशन ऐसे देखने को मिल रहे हैं। अभी तक एनसीटीई ने ये कोई अनाउंस नहीं किया है, ऑफिशियली अनाउंस नहीं हुआ, बट यस इसके रेपोकेशन यही देखने को मिल रहे हैं कि दो हज़ार तीस में जो दो साल का बीएड है या वन ईयर का बीएड है वो ख़त्म होने की संभावना हो सकती है। अब ये एक कॉमन सेंस की बात है, अगर आपने ट्वेल्थ के बाद ही बीएड कर लिया, इंटीग्रेटेड कोर्स कर लिया, तो फिर उसके बाद आपको बीएड करने की क्या ज़रूरत है, सही बात है। तो ये मोस्ट ऑफ जगहों पे जो लागू किया जा रहा है तो इससे ये संभावनाएं बन रही है। मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, ये संभावनाएं बन रही हैं, ऑफिशियली अनाउंसमेंट ये अभी तक एनसीटीई के द्वारा नहीं हुआ है। तो ये होने के चांसेस है कि आगे आने वाले 2030 में जो है आ, दो साल का बीएड और ये वन ईयर का बीएड जो अभी अभी स्टार्ट हो रहा है वो भी ख़त्म हो जाए, लेकिन ये संभावनाएं हैं, जब तक हम लोग ऑफिशियल अनाउंसमेंट ना हो हम नहीं मानेंगे। चलिए, इससे रिलेटेड कोई क्वेरी एंड क्वेश्चन है तो आप हमसे कर सकते हैं। फिर मिलूंगी, till then have a nice day.